साही तेरे चलणों में कोटी प्रणा साही तेरे चलणों में कोटी प्रणा साई तेरे चरणों में कोटी प्रणा साई तेरे चरणों में कोटी प्रणा शर्ण मेलेलो साई प्रभो शर्ण मेलेलो साई प्रभो शर्ण में ले लो साही प्रभव नमस्कार मेरे प्रियात्मन मैं साहीवानी में आप सब का स्वागत करता हूँ प्रारम करो जारी रखो इसी विचारधारा से हमें साहीवानी को प्रारम लिखे देश मिदेश की जगत में हम जुड़े और आज हम बहुत आगे जा चुके हैं साही बबाबा की एक भवया ऐसे स्मुटी की स्तापना हो चुके हैं बाबा वहां हमारे लिए मारदर्शक है और हम सब के परणास्तान है हमें उन्हीं शक्ति देते हैं कि एक भारा है और वहें ध्यानाव किया साही ध्यान से हम जूड़ चुके हैं और साही क्रिया से हम बहुत महत्पूर्ण जीवन में बदलाव लाना चाहिए कुछ कर गुदरने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए साधान तो जूड़ जाएंगे संकल्प का धन चाहिए और यहीं संकल्प को हमने मद्दे नजर रखते हुए जीवन में क्रांती की बदलाव किया और इसी कारे से हम जुड़े रहें भाई और मेनों मैं विश्वाज देना चाहिए आज खासकर मैं एक बात पर अडिक्र होंगा कि मुझे पूरे विश्व में जो साई का प्रचार करना है उस प्रचार के लिए अशिरवा भी सबसे बड़े साधना है और मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि ये साधना हमारे भक्ति की साधना है शक्ति की साधना है विचारों की साधना है और कुछ कारे करने की साधना है बहुत ऐसी बाते हैं जो कहना देगा लेकिन आज मैं इस सब कर जिक्र करूँगा सबसे पहले अपने जीवन में साई बाबा का शिर्वाद कैसे प्राफ करना है मैं आज का प्रशन आपको कहना चाहता हूँ कि जीवन की दूजी समशाओं को आप अपने जीवन में बहुत पहले उसको लिखना एक कागज और पेल लेकर उसमें लिखो कि आप कौन-कौन से समशाओं से जूज रहे और वो समशाओं साई के दरबार में रखो मुझे फोन करके मेरे साथ वारतालाब करो मेरे पूरी टीम आपको मारदर्शन करने के लिए तयार है लेकिन हम इतना चाहते है कि एक-एक माध्यम से आज हम साई के जीवन की जो गाथा है जो साई का चरित्र है जो हमारे जीवन के चरित्र से जुड़ा है और उसको जुडने के लिए जब साई बाबा अपने भक्तों को अशिर्वात देना चाहते है तो वो कौन से मार्क से देना चातें, कैसे देना था इसी के वारतल आपके साथ-साथ मैं उनका छेृत प्रारंब करने से पहले आज मैं उनका सबसे पहला संदेशा जो कभी किसी को पता नहीं कि बाबा कहा जनुवे है बाबा जो नीम के पेड़ के नीचे प्रगट हुए और उन्होंने मारदर्शंग करना शुरू किया बाईजा मासे लेके मासा पती तक सब को जैसे मारदर्शंग किया आज भी बाबा है और बाबा का सित्व समाधी में है और हम सब के विचारों में है मुझे जो ग्यान प्राप्ट हुआ है वो मैं आपको सब के साथ बाटने के लिए साई के अशिर्वाद से तयार हूँ भाई और भेनों ये सुत्र है मैं जो सुत्र बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही एहम सुत्र है और उसका पहला कड़ी है कि हमारे जीवन में हमारा लक्ष तय करना है दूसरा और बहुत ही महत्मूर्ण सुत्र है कि उसके लिए ध्यान के माद्यम से साई क्रिया को प्रारणब करना है उड़िए एक स्ठेफ है जीवन की जो हमें हमारे चीवन में आत्मसाथ करनी चाहिए बहुत सारे लोग कहते हैं सुनीज आप कहानिया कहते हो बहुत अच्छा लगता है मैं कहाने अच्छा लगने के लिए जरूर कहता हूं लेकिन उसे बोद मेरे लिए बहुत मेक पूर्ण आप अर काहन इसे बहुत भीजिया का जाके अस्ता चार p उसका अज़े Insert you yes अरोग ब्रोटी कपड़ा मकानी अभुमीग का कि प्रातियाइं को सजक रहना है और साही वाबा के अपने घरों में अपने गाव'll में अपने कुणे में महले में अपने शहर में अपने राज्य में अपने देश में शाखाएं शुरू करनी है जिससे हम और अन्यदान ही उन्होंने जब कहा मैं तो शिक्षा और अरोग्यों के प्रति बहुत बड़ा कटिवद्दता के साथ कहना चाहता हूँ मैं छोटी सी कहानी कहना चाहता हूँ इस कहानी का बोध आप ले और उसके बाद हम दियोन को कैसे आगे चले जाना चाहिए इसका मैं एक छोटा सा आपको परव कहने जाना है बहुत सारे महापुरुशों ने अपने जीवन में अपनी राय दी है अपने अपने जीवन में जो कहा है वो बहुत अच्छा कहा है बगवत गिता का सबसे महत पूर्ण अगर हम चिंतन करेंगे तो आरजुन जब अपने जी आपके में हम जब जीना चाहते है तो बहुत सारी समझ्या से बलत पढते हैं और हम जिन्दगी जीने में बहुत Immer फीक्षिम नाकामियाब होने का प्रयास करते हैं हाद जाते हैं साही बाब आपने भक्तों強 पख्तों को अपने जीवन में भाई और नो पुर्द करनी चाहिए और वबशारों की क्रानती है भक्ती तीक रही किक रही है और हमारे जीवन में कुछ कर गुजरने के लिए मअसम ने जोट हैंगे संपलाइब एपन जोड़ा की अद्रूरता करनी चाहिए अपना व्यावसाई अपना प्रड़क्ट अगर व्यापारी भाई-भाई जुड़ रहे तो मैं उनको इतना ही कहूंगा जो भी आप व्यापार विनिमाई करते हो उससे वेबसाइट से जोडने का प्रयास करना है आज मैं निजी तोर पर जावाद्यत्मिक बात आज नहीं कर होंगा लेकिन अगर आपको कभी मेरा शब्द उस तोर पर लगे तो जरूर लेना क्योंकि मैंने बहुत प्रयास किया बाबा ने जब मुझे इंलाइट्मेंट में आशिरात दिया और उनकी भक्ति और उनकी शक्ति के साथ मैं जब लीन हो गया तो उन्होंने मुझे जीवन कि बढ़ गया जल उठो ठीडियर अधिर चया अपने जीवन में हमें टय करना है लक्स टय करने माता पीता शासरयमades का अधर करने वाला चीराधoken ये बाते सिब कहने के लिए नहीं तो अपने जीवन में आजमाने के लिए है हमें हमारे जीवन में वो शक्ति माना है वो भक्ति मानी है और साई की जीवन में अपने साय बाबग ने अजो अशिर्वात दिया अपने भक्तों को वो मैं कहना था आप उठो जागो और लक्ष को तय करो मैं सबसे पहले महतपुर्ण चीज आज जो आज से मतलब कल सुभे से साइवानी से साइवानी का योग सुत्र से जो संबन्ध है साइध्यानी साइबाबा ने धुनी जला के सब को संदेश दिया यह धुनी क् और अगनी का मतलब है अपने जीवन्म और अगनी को महत्वदो और वह अगनी होता है जौला विचारों की, शक्ति की, प्रेना की, एंस्पिरेशन की, ताकत की, भविश्य में कुछ करने की जो ज्वाला है, जो भक्ती है, जो शक्ती है, वो बाबा ने धुनी के माद्यम से जलाई है गोर गरिबों की सेवा बाबा ने की है आप भी करो गरिब के लिए मदद करो जिसको जरुत है उसको ग्यान दो और उसको आगे लेके जाओ मैं अध्यात्म की स्व्यास फिट से आज कहना चाहता हूँ साही वानी के माद्यम से जो साही प्रसाथ, साही खिचडी जो हमने लॉंच की है वो खिचडी है सब को प्रेर ना देनी के लिए ये भक्ति वाली खिचिडी है, शक्ति वाली खिचिडी है, ट्रांति वाली खिचिडी है और साही बाबा ने दी हुई प्रसाथ की खिचिडी है आपको उन गरिबों को पहुचानी है बहुत सारे आधिवसी स्कूल है, बहुत सारे आज ग्रंथा ले है बहुत सारे आई जैसे चाल अन्द चात्रा लेहे वहां हमारी साही खिचिडिया भी जाएगी आपके सहीयोग की प्रेम की प्यार की और समर्पन की जरुरत है इसरा और बहुत महफूर है बाबा अपने भक्तों को सुबह जल्दी काकरारती उठाने का प्रयास करते जो सुबह जल्दी उठेगा वो रात को जल्दी सुएगा और सुबह ब्रह्म मुर्थ में उठने का अनंदिया लग है ब्रह्म मुर्थ में उठने के बाद साही क्रिया को प्रानंब करो और साही क्रिया की नौ क्रिया है सबसे पहले है ध्यान प्राणाया, दूसरी है कपाल भाति, तीसरी है अनुलों विलों, चोती है भ्रामरी, पाच्वी है उज्जेई, छट्वी है सबसे महतपूर्ण है, जो मैं कहना चाहता हूँ उज्जीत प्राणाया, जो हम हमारी शक्ति को बाहर फेकते हैं, अब शिविरों के लिए जा रहा हूँ, लोग आ रहे जुड़ रहे और गले लग रहे और कहरें सुविल जी हमें बहुत प्रेरना मिल रहे है, प्रेरना तो साही बाबा दे रहे है, चिर्वी के साही बाबा का चिरवात एक बार मिल गया, आपको कोई नहीं रोग सकता, मैं सिर्फ एक बाब यहां दिल ठोक के, चाती ठोक के कहना चाता हूँ, उठो और साही क्रिया को प्रानम्ब करो, आपके जीवन में सबसे महग पूर्ण है ध्यान, यह ध्यान की एक शक्ती है, वो शक्ती प्रेनादा एक शक्ती है, आपको कोई नहीं रोग सकता, कोई कभी नह मैं छोटी से कहानी कहना चाता हूँ, एक बार एक इंसान, पूरी तरह से ठका हुआ, लकड़ी का बोज लेके चलता है, और वही से राजा के सवारी होती है, राजा सवारी करते देखता है, तो देखता है अपने राजी का एक बुड़ा, बहुत बुड़ा इंसान, बहुत में आपको जहां जाना है वहाँ छोड़ देता हूं मैं उसी तरफ से जा रहा हूं वह बुड़ा इंसान बहुत खूश हो जाता है और राजा के रथ में बैठ जाता है लेकिन आपने सर पर लिए वह बुरिया जो लक्डी होती है वह से रखता है राजा कहता है आप इतने मैं मेरा बोस रत पे डाल चुका हो मैं लक्डी का क्यों डालू राजा को कहता है आप पागले अरे आप रत में बैठ गया अब इसकी चिंता क्यों कर रहे हो आप सब कुछ चोड़ दो रत प्यामी आपको मैं जहां जाना चाहते हो वहां पहुचाना चाहता हो अब बोज ल मेरे लोगों का कैसे होगा मेरे राज्य में क्या-क्या हैगा सब कि कंया हो गार राज्या चालेगा के नहीं चलेगा लेकिल ही चलता है रहा जाट भोıt समझ्चा में हो सरी चीजों से घर रहेता था और अचानक अच्चानक वह उतहानी से बुड़ा हसने लगता हएला तब दनto इthu här rég8 9 और अगया लेकिन क्या कर रहा हैं तो क्यों चिन्ता लेके घूम रहा हैं कि तुझे क्या लगता है एंसना हो आप बाइब कर दो यह क्यों दो आपको जम दिया है वो हुद अपने भक्तों को अशिरवात देते बाई और बहनों स्रधार को साथ अपने जीवन में एक लक्ष पकर के उसकी पर चलो पहुच जाओ गया अपको कोई नहीं रोक सकता कभी कोई नहीं रोक सकता आपको सिर्फ एक चीज पर ध्यान देना है सिर्फ और सिर्फ भावा के उपर बोज़ डाल भी अच्छे करम करके सत्य के बार्ग पर चलना प्रेंगा यह रा है यह जीवन की रा है यह प्रेदना है यह इंस्प्रेशन है जीवन का लक्ष है और कुछ कर गुजरने के लिए क्रांती है यह क्रांती जीवन की क्रांती है यह भक्ति की क्रांती है शक्ति की क्रांती है मैं इसलिए कहना चाहता हूँ अब थोड़ा समझदारी से समझ गा मैं आज एक विशे पर बहुत आगे की बात करने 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 यह तो यह करना चाहते हो ओपने जीवन में तीसरा और महत्मूर्ण है प्रानायाम और उसके बाद ध्यान और उसके साथ थोड़ से एक्सराइज अपने शरीर को यह शरीर जो है ना यह कारे करने के लिए बना है बहुत सारे लोग आलसी बन चुके और आलस सबसे बड़ा शत्रू है मैं आज बिंती करूंगा सबको साथ बच कर 20 मिनिट में आस्ता बजन पर साहिवानी शुरूर किये साथ बजे आपको रेडी रहना है साहिवानी सुनने के लिए यूटूब पर आप सुनते हो बड़ी खुशी की बात है लेकिन मैं चाहता हो आस्ता बजन पर आप सुने बाबाराम दिव जी की आस्ता चैनल में पूरे विश्व से लोग जुड़े हैं योग के माध्यम से मैं जुलाव धान के माध्यम से योग मेडिटेशन के माध्यम से प्रानायम के माध्यम से और मैं चाहता हूं साही क्रिया और साही ध्यान आपके जीवन में क्रांति लाएगी उने के इस महतपूर्व सेंटर म मैं कारे करना चाहता हूं do a good safety का का रे यह sollte जीवन अया क्यो प्रशना निए मित जो पुर्णा के हमारे कहा सब्सक्राइब और बिश्णुद्यो राई ये पीएजडी वोल्डर है उन्हें ने डॉक्रेट किये और वो मुझे पूछते हैं सुनित जी ध्यान का अनभव भोग नीजी आनभव है हम कैसे पाएंगे मैं उनको कहना चाहते हैं डॉक्र साब अब हो सही पूछ रहे हो ध्यान का अनभव एक नी अनभव क्या दोगे इसलिए डॉक्र साब मैं सब को आज एक बात कहूंगा पानी पीने से भूख मतलब प्यास बूच जाती है ध्यान करने से ही ध्यान की शक्ती समझ में आएगी इसलिए मैं आगे एक बात कहूंगा जो बहुत महत पूर्ण बात है आज से ध्यान को प्रा और सिर्फ सास को ध्यान करने के बाद एक बार सिर्फ सास की तरफ नजर रखो अहिस्ता एक दिन नहीं होगा एक दिन में कभी कता ही नहीं होगा लेकिन एक दिन जरूर होगा इसलिए मेरा आज का प्रयास है ध्यान के प्रती सजग होके साही ध्याना और साही क्रिया को प्र प्रारंब करो, चारी रखो साईवाणी का प्रारंब किया लगातार लोग साईवाणी को सुनते आ रहे हैं साई कृपा, जो साई ध्यान से जुड़ी हुई है क्यूंकि मेडिटेशन ही एक ऐसी शक्ती है जो जीवन में क्रांति ला सकती है बदलाव ला सकती है और खुशिया दे सकती है लेकिन उसके लिए प्राणायम बहुत महत्वपून है और अपने संकल्प के प्रती अडिक रहकर उन्होंने प्राणायम की श्रंखला को अपने शक्ती से जोड़ा और उसको साई क्रिया के माध्यम से साई ध्यान के प्रती वो लगातार लेके चले गए इन सब शेत्रों के लिए एक ऐसा परिशेत्र होना चाहिए जहां लोग आएं और रुके शिरिडी में साई बाबा के समाधी के आशिरवात के बाद उनको ग्यान और ध्यान दोनों की शक्ती देने का प्रयास किया जा रहा है इसलिए साई बाबा की 65 फुट हिंदुस्तान की सबसे बड़ी प्रतीमा बनाकर वहाँ बाबा का मेडिटेशन सेंटर खोला गया है साई आंगन इस नाम से यह जाना जाता है देवल गाव गाड़ा, तालुका तौड, जिल्हा पूने यहाँ साई आंगन की और बारामती शेत्र में साई आंगन में इसी क्षेत्र की निर्मती करते हुए उन्होंने यहाँ नीजी विवस्था के साथ बच्चों के लिए गुरुकुल सिस्टम का इंगलिश माध्यम का स्कूल जहां बच्चे पढ़े और जहां बच्चे गुरुकुल में रहकर गुरुकुल के माध्यम से गुरूर ब्रम्हा, गुरूर विश्णू, गुरूर देवु महेश्वरा, गुरू शाक्षात परव ब्रम्ह, तस्मय श्री गुरुवे नम्हा इसका ज्ञान ले पाएं इसी के लिए इसे पूरी तरह से CBSC एवं गुरुकुल की माध्यम से बच्चों को एक सुजान एवं भारत का एक ज्यानी और अच्छा नागरिक बनाने के लिए वे ये कर रहे हैं। उसी के साथ Health is Wealth कहते हैं के शरीर ही सबसे महत्वपून संपदा है और उस संपदा को आयूरुवेदा के माध्यम से लोगों को जोड़ना चाहिए। इसलिए उन्होंने यहां साईवानी आयूरुवेदा हॉस्पिटल की भी निर्मिति की हैं। और उस कारिय के लिए वो पूरी तरहा चुड़ चुके हैं। पूरी विश्व से लोग साई क्रिया और साई धैन के माध्यम से जुड़ रहे हैं। और इसलिए उन्होंने साईवानी ट्रस्ट.org इस एकॉमर्स की भी स्थापना की है। इस एकॉमर्स के माध्यम से हजारो करोडो भाई बहन को उन्होंने व्यापार करने के लिए प्लाटफॉर्म दिया। उनकी कला, उनकी क्षमता, उनका ज्यान लोगों तक पहुँचाने के लिए साईवानी ट्रस्ट.org बहुत बड़े लेवल पर महत्वपूर्ण प्रयास कर रहा है। इसलिए यहां आए यह बाबा की नगरी है। यहां बाबा का विक्यान, बाबा का आशिरवाद, एडवोकेट डॉक्टर सुनील नाना साहिब करपे जी के साथ लोगों तक पहुँच रहा है। हमसे जुड़े रहने के लिए आज ही साईवानी के ओफिशल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। या अधिक जानकारी के लिए संपर्प करें।